बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फोर्थ क्लास स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। बच्चों, आज की क्लास में हमने unit number three the journey of chocolate के पेज नंबर ट्वेंटी फोर की रीडिंग और urdu translation करनी है। तो आइए अपना लेसन स्टार्ट करते हैं। It takes the pod about six months to ripen. ये फलियां पकने में तकरीबन छः माह लग जाते हैं। आफ्टर that, इसके बाद, the pods are collected into heaps. फलियों को ढेरों की शक्ल में इकट्ठा कर लिया जाता है। एंड then, और फिर split open to remove the beans. फिर बीजों को निकालने के लिए फलियों को खोला जाता है। Now the process of delicious chocolate making starts. अब मज़ेदार chocolate के बनने का अमल शुरू हो जाता है। नाउ, अब, the process, Amal, of delicious chocolate, मज़ेदार chocolate मेकिंग स्टार्ट्स, अमल शुरू हो जाता है। Now the process of delicious chocolate making starts. अब मज़ेदार chocolate के बनने का अमल शुरू हो जाता है। फर्स्ट ऑफ ऑल, सबसे पहले, द बीन्स आर हीटेड, बीजों को गर्म किया जाता है और प्लेस्ड या रखा जाता है इन द हॉट सन, तेज़ धूप में, फॉर ड्राइंग, खुश्क होने के लिए। सबसे पहले बीजों को गर्म किया जाता है या तेज़ धूप में खुश्क होने के लिए रखा जाता है। Then they are sent to factories. फिर इन्हें फैक्ट्रियों में भेजा जाता है। Chocolate beans are cleaned. Chocolate के बीजों को साफ़ किया जाता है। Before they are roasted in a big oven. इससे पहले कि उन्हें एक बड़े ओवन में भूना जाए। chocolate के बीजों को साफ़ किया जाता है इससे पहले कि इनको एक बड़े ओवन में रोस्ट किया जाए। Next the shells are removed. अब फलियों को साफ़ कर दिया जाता है या ख़त्म कर दिया जाता है फ्रॉम द बीन्स, बीजों से। Next the shells are removed from the beans. अब बीजों को फलियों से साफ़ कर दिया जाता है। The remaining pieces are edible. अब जो पीस बचे हैं वो खाने के काबिल हैं। आर कॉल्ड निब्स, और ये निब्स कहलाते हैं। The nibs are roasted. Nibs को रोस्ट किया जाता है या भुना जाता है। एंड मिक्स्ड विद शुगर, और इसमें चीनी शामिल कर दी जाती है। And made into a paste, और इसका एक पेस्ट बना लिया जाता है। ड्राइड मिल्क, खुश्क दूध एंड सम फ्लेवर्स, और कुछ जायके are added to the mixture. इस मिक्सचर में या इस मुरक्कब में खुश्क दूध और कुछ जायके शामिल कर लिए जाते हैं। This mixture is then poured into big trays. अब इस मुरक्कब को या इस मिक्सचर को बड़ी बड़ी ट्रेज में डाल दिया जाता है। A granite roller is pushed in each tray for several days. एक पत्थर का एक रोलर कई दिनों तक हर ट्रे पर धकेला जाता है।
The chocolate now becomes a fine liquid. अब chocolate एक उम्दा लिक्विड बन जाती है। फाइनली आखिरकार this liquid is left to harden. इस लिक्विड को या इस माया को सख्त होने के लिए छोड़ दिया जाता है। This is how chocolate is made. इस तरह से chocolate बनाई जाती है। Chocolates are no doubt a good source of vitamins and minerals. इसमें कोई शक नहीं कि chocolate विटामिन्स और मिनरल्स यानी कि मादनियात का एक अच्छा ज़रिया है। But eating too much chocolate, मगर बहुत ज़्यादा चॉकलेट्स खाना is not a good habit, एक अच्छी आदत नहीं है। We must remember to always brush our teeth. हमें याद रखना चाहिए कि हमें ब्रश our teeth, अपने दांतों को ब्रश करना चाहिए आफ्टर ईटिंग chocolate, chocolate खाने के बाद। हमें यह बात ज़रूर याद रखनी चाहिए कि chocolate खाने के बाद अपने दांत ज़रूर ब्रश करने चाहिए। नेक्स्ट है पोस्ट Reading. पोस्ट Reading में क्वेश्चन है, question number one, why is eating too much chocolate not good for health? ज़्यादा chocolate खाना सेहत के लिए अच्छा क्यों नहीं? तो बच्चों इसका आंसर बहुत आसान है। Eating too much chocolate not good for health because it damage our teeth and also harmful for our stomach. बहुत ज़्यादा chocolate खाना इस सेहत के लिए अच्छा नहीं क्योंकि ये हमारे दांतों को भी ख़राब कर देता है और हमारे मैदा के लिए भी ये अच्छा नहीं। लास्ट क्वेश्चन है पोस्ट Reading में, what would you like to invent to make your life easier? आप अपनी ज़िंदगी को आसान बनाने के लिए कौन सी चीज़ ईजाद करना चाहोगे? तो बच्चों ये जो लेसन है ये चीज़ों को रिसाइकल करने के बारे में है, तो आप इसका आंसर इस तरह से दे सकते हैं। I would like to invent a system of recycle things. मैं चीज़ों को रिसाइकल करने के बारे में एक सिस्टम ईजाद करना चाहूँगा to make our life easier, हमारी ज़िंदगियों को आसान करने के लिए। बच्चों इसके साथ ही हमारा ये लेसन ख़त्म होता है, हमारी आज की क्लास ख़त्म होती है। अगर आपको video पसंद आए तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट लेसन तक के लिए अल्लाह हाफिज़।